दूसरा सवाल भी मैं इसी के साथ ले रही हूँ। उन्होंने सवाल पूछा है कि kindly help me in my question, my name is, my age is thirty three. मुझे हर सीज़न में नाक की एलर्जी रहती है, हर सीज़न में रनी नोज़ हो जाती है, सर्दी रहती है और नाक बहती रहती है। कभी-कभी नहाने के बाद भी काफ़ी सारी छींकें आ जाती हैं। मैं एसी में बैठता हूँ या कुछ ठंडी चीज़ खाता हूँ, ठंडा पी लेता हूँ तो थोड़ी देर बाद सर्दी हो जाती है। सर्दी से बहुत परेशान हूँ, प्लीज़ उपाय बताएं। देखिए, आपके लिए मैं ऑलरेडी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस बना चुकी हूँ। आपसे रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़ मेरे पुराने वीडियो, मेरे चैनल की जो प्लेलिस्ट है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट प्रॉब्लम, उसको आप देख लीजिए, तो सारे जो छोटे छोटे से इफ़ एंड बट्स होते हैं वो आपको क्लियर हो जाएंगे। फिलहाल मैं आपको डायरेक्टली एक ट्रीटमेंट बता रही हूँ, उसको आप नोट डाउन करिए। पहली चीज़ है हरिद्रा खंड। हरिद्रा खंड का आपको प्रयोग करना है। हरिद्रा खंड पाँच ग्राम की मात्रा में एक पाउडर फॉर्म में आएगा, ग्रेन्यूल जैसा होता है, येलो कलर का। हरिद्रा खंड पाँच ग्राम की मात्रा में सौ एम एल दूध और सौ एम एल पानी, ठीक है, तीनों चीज़ें आपकी हो जाएंगी। पाँच ग्राम की मात्रा में हरिद्रा खंड, सौ एम एल की मात्रा में दूध और सौ एम एल की मात्रा में पानी, तीनों को अच्छे से मिलाकर आपको बॉईल करना है। जब अच्छे से धीरे और धीमी आंच पे बॉईल हो जाए और इसका जो पानी है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए, जल जाए, केवल सौ एम एल दूध रह जाए, तब इसे बिना छाने और मेडि जो आपका दूध बनेगा उसको हिलाते हुए पीना है। हिलाते हुए इसलिए पीना है क्योंकि इतनी देर उबलने के बावजूद हरिद्रा खंड कभी भी दूध के अंदर डिसॉल्व नहीं होगा, ये पूरी मेडिसिन नीचे आकर बैठ जाएगी। तो पीते समय ध्यान रखना है कि बीच बीच में चम्मच से आप इस दूध को हिलाते रहें, जिससे दवाई है वो ऊपर आ जाए आपके, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको प्रयोग करनी है जो अपनी एलर्जी वाली समस्या को दूर करने के लिए, वो है कुटज घनवटी। कुटज घनवटी एक एक गोली सुबह शाम, सॉरी एक एक नहीं, दो दो गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको गुनगुने पानी के साथ प्रयोग करना है। इसी के साथ में चित्रकादि वटी दो दो गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको प्रयोग करनी है, ठीक है। ये दो दवाइयाँ हुई आपकी और हरिद्रा खंड हुआ। दोनों टाइम यदि आपको हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम हो तो जो मॉडर्न का एक एंटा एसिड आता है, जेलुसिल एंटा एसिड, वो आपको प्रयोग करना है पाँच पाँच एम एल की मात्रा में दिन में दो बार खाली पेट, सुबह पाँच छः बजे कर सकते हैं और शाम को तीन चार बजे के आसपास, यानी खाना खाने के दो या तीन घंटे बाद प्रयोग कर सकते हैं। हरिद्रा खंड स्टार्टिंग में आपको दिन में एक बार प्रयोग करना है। यदि इससे आपको किसी प्रकार की कोई बर्निंग सेंसेशन ना हो, वैसे नहीं होती है, दूध के साथ लेने से बहुत अच्छा लगता है, लेकिन किसी किसी को ऐसा होता है कि हाइपर एसिडिटी होती है। यदि आपको हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम बिल्कुल ना हो तो आप इसे दिन में दो बार कर दीजिए। हरिद्राखंड दूध के साथ लिया जाता है, इसलिए आप इसे दिन में कभी भी प्रयोग कर सकते हैं। सिर्फ इतना ध्यान रखें कि डायरेक्टली सुबह खाली पेट प्रयोग नहीं करना है। मतलब सुबह खाली पेट क्या हो जाता है कि लगातार आठ दस घंटे हो जाते हैं जब आपने कुछ नहीं खाया है, तो बिल्कुल सुबह आपको प्रयोग नहीं करना है। बाकी इसके अलावा सुबह आपने नाश्ता कर लिया, उसके बाद जो पूरे बारह घंटे का टाइम है, सुबह आठ बजे से लेकर शाम के आठ बजे तक आप कभी भी प्रयोग कर सकते हैं। खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, दोपहर में जो चाय का टाइम होता है उस समय पर भी ले सकते हैं, रात को आठ नौ बजे सोने से पहले यदि आपको दूध लेना पसंद है तो आप तब भी ले सकते हैं, ठीक है। नाक के अंदर अणु तेल दो दो बूंद डाला करिए।
अणु तेल आपको ड्रॉपर के रूप में मार्केट में मिल जाएगा। दो दो बूंद आपको नाक में डालनी है। नाक में डालने की सही विधि क्या होती है, प्लीज़ मेरे चैनल की जो प्लेलिस्ट है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट प्रॉब्लम, उससे देख लीजिएगा, पूरी डिटेल में उसको समझ लीजिए, ठीक है। यदि कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो रात को सोने से पहले आपको कायम चूर्ण लेना है। कायम चूर्ण गुनगुने पानी के साथ एक चम्मच, एक चम्मच कायम चूर्ण गुनगुने पानी के साथ रात में सोने से पहले आपको लेना है, ठीक है। चलिए आज इस वीडियो में केवल दो सवाल, मैं दो दो तीन तीन करके ही सवालों का सवाल लूँगी, क्योंकि बहुत लंबे वीडियो हो जाते हैं तो मुझे अपलोड करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है और शूट करने में भी दिक्कत आ रही है, इसलिए मैं थोड़े थोड़े करके सवाल ले रही हूँ। चलो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Good bye.